तो साथियों नमस्कार और स्वागत है आप सभी का Study Circle में। और आज हम बात कर रहे हैं कोशिका के बारे में, कोशिका या cell. तो अगर हम कोशिका की बात करें तो संसार के जितने भी जीवधारी हैं, चाहे वो छोटा से छोटा एक कोशिकी अमीबा हो या विशाल जानवर व्हेल हो, सभी कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। और ये जो कोशिका होता है ये जीवधारियों की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई होती है। और कोशिका की खोज सन 1665 ईस्वी में एक अंग्रेज वनस्पति शास्त्री जिनका नाम रॉबर्ट हुक था, उन्होंने की। और अठारह सौ अड़तीस उनतालीस में स्लाइडेन और स्वान, ये दो जीव विज्ञानी थे, जिसमें स्लाइडेन, एम स्लाइडेन जो कि वनस्पति शास्त्री थे और जो स्वान है वो जंतु आर टी, जिनका नाम था टी स्वान, ये जंतु वैज्ञानिक थे टी स्वान। इन्होंने अठारह सौ अड़तीस उनतालीस में कोशिका सिद्धांत दिया। और इन्होंने कोशिका सिद्धांत में ये कहा, पहला कि सभी जीव कोशिकाओं के बने होते हैं और दूसरा ये कि कोशिका सभी जीवों की संरचना और उनके कार्य की मूल इकाई होती है। तो ये था इनका कोशिका सिद्धांत। अब कोशिका विज्ञान में जो कुछ महत्वपूर्ण खोजें हुई उनकी अगर हम बात कर लें तो पहला ये है कि देखिए ये कोशिका विज्ञान है, इसको साइटोलॉजी कहा जाता है। इसके अलावा 1831 में, अठा-, सन 1831 ईस्वी में रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा केंद्रक की खोज की जाती है और मानव शरीर में लगभग 5000 अरब कोशिकाएं होती हैं। इसके अलावा जीव द्रव्य जिसे कि प्रोटोप्लाज्म भी कहा जाता है, इसका नामकरण अठारह सौ उनतालीस में पुरकिंजे के द्वारा किया गया था। और जीव द्रव्य जिसे कि प्रोटोप्लाज्म भी कहते हैं हम, ये एक प्रकार का तरल, गाढ़ा, रंगहीन, पारभासी और लसलसा वजन युक्त पदार्थ होता है। और जीव की जितनी भी जैविक क्रियाएं होती हैं वो प्रोटोप्लाज्म या जीव द्रव्य में ही होती है। जबकि जो जीव द्रव्य सिद्धांत है जिसे कि प्रोटोप्लाज्म थ्योरी कहते हैं, इसे सुल्ज के द्वारा 1861 में दिया गया था। और कोशिका का जो एक अंग है जिसे कि गोल्गी बॉडी कहा जाता है, गोल्गी बॉडी अपरेटस, इसकी खोज अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में कैमिलो गाल्गी के द्वारा की गई थी। और जो कि एक केंद्रक केंद्रिका होता है जो कि केंद्रक के भीतर होता है, इसकी खोज 1781 ईस्वी में फोंटाना के द्वारा की गई थी। और अठारह सौ बयासी ईस्वी में फ्लेमिंग के द्वारा क्रोमेटिन और कोशिका विभाजन के बारे में बताया गया। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखना है कि जो कोशिकाएं होती हैं इनमें स्वजनन की क्षमता होती है। जैसे अगर अमीबा की अगर हम बात करें तो अमीबा में जो जनन होता है अनिषेक जनन होता है, एक कोशिका से दो कोशिकाएं बनती है। उसी तरह मानव शरीर के विकास, मानव शरीर का जब विकास होता है यानी कि जब शरीर का लंबाई बढ़ता है, ये सब होता है, तो ऐसी दशा में भी कोशिका विभाजन होता है और इसीलिए कोशिका में स्वतः जनन की क्षमता होती है। और डी डुवे के द्वारा Lysosome की खोज की गई और Lysosome को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। अब अगर हम बात कर लें कि कोशिका कितने प्रकार की होती हैं, तो कोशिका मूलतः रचना के आधार पर दो प्रकार की होती हैं, प्रोकैरियोटिक कोशिका और यूकैरियोटिक कोशिका। और अगर हम प्रोकैरियोटिक कोशिका की बात करें तो प्रोकैरियोटिक यानी कि प्राक केंद्रकी कोशिका, ऐसा कोशिका जिसका केंद्रक स्पष्ट नहीं होता, और दूसरा यूकैरियोट यानी कि सुकेंद्रकी यानी कि विकसित केंद्रक वाला कोशिका, यानी कि जो यूकैरियोटिक कोशिका होते हैं इनका जो केंद्रक होता है वो स्पष्ट होता है और केंद्रक झिल्ली से बधित होता है, यानी कि केंद्रक झिल्ली के द्वारा वो ढका रहता है। और अब हम बात कर लें कि जो ये प्रोकैरियोटिक कोशिका हैं और यूकैरियोटिक कोशिका हैं इनमें क्या अंतर है। तो पहला ये है कि जो प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है ये अर्धविकसित प्रकार की होती हैं, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाएं पूर्ण विकसित होती हैं। इसके अलावा प्रोकैरियोटिक के कोशिका में, प्रोकैरियोटिक यानी कि प्राक केंद्र की कोशिका में वास्तविक केंद्रक नहीं पाया जाता, जबकि यूकैरियोटिक कोशिका में वास्तविक कोशिका वास्तविक वास्तविक केंद्रक पाए जाते हैं। इसके अलावा प्रोकैरियोटिक कोशिका में कोशिका भित्ति तो होता है, लेकिन रासायनिक रूप में इनकी संरचना भिन्न होती है। जो प्रोकैरियोटिक कोशिका होती है इनकी कोशिका भित्ति प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स की बनी होती है, जबकि नॉर्मली जो कोशिका भित्ति होती है सेल्यूलोज की बनी होती है। इसके अलावा प्रोकैरियोटिक कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होता और यूके यूकैरियोटिक कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया होता है। और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो कि कोशिकांग है, कोशिका का हिस्सा है, कोशिका का पार्ट है, वो प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाया जाता और यूकैरियोटिक कोशिका में पाया जाता है। इसके अलावा जो राइबोसोम्स होते हैं वो यूकैरियोट में भी होते हैं और प्रोकैरियोट में भी होते हैं। तो प्रोकैरियोट में जो राइबोसोम होता है सत्तर एस प्रकार का होता है, जबकि यूकैरियोटिक कोशिका में राइबोसोम अस्सी एस प्रकार का होता है। और गोल्गी बॉडी प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं होते, यूकैरियोटिक कोशिका में पाए जाते हैं, जबकि Lysosomes जो हैं ये प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं होते और यूकैरियोटिक कोशिका में होते हैं। इसके अलावा जो डीएनए होता है वो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं लेकिन एकल रूप में पाए जाते हैं, जबकि यूकैरियोटिक कोशिका में जो डीएनए होते हैं पूर्ण विकसित और दोहरे सूत्र के रूप में आबद्ध पाए जाते हैं। और सेंट्रियोल की बात करें तो सेंट्रियोल प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं होता और यूकैरियोटिक कोशिका में ये पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में श्वसन कैसा होता है, तो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में जो श्वसन होता है वो प्लाज्मा झिल्ली के द्वारा होता है, और जबकि यूकैरियोटिक कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया माइटोकॉन्ड्रिया के द्वारा ये श्वसन होता है। इसके अलावा लैंगिक प्रजनन प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में लैंगिक प्रजनन पाया जाता है। इसके अलावा जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है वो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में थाइलेकॉइड में होती है, जबकि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में क्लोरोप्लास्ट में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया संपन्न होती है। और प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में जो कोशिका विभाजन होता है वो अर्धसूत्री प्रकार का होता है और यूकैरियोटिक में अर्धसूत्री और समसूत्री दोनों प्रकार के कोशिका विभाजन होते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कि किन जीवों का जो कोशिका होता है वो प्रोकैरियोट होता है, तो इसमें शामिल है नील नील हरित शैवाल यानी कि और जिसमें साइनोबैक्टीरिया भी है। इसके अलावा कुछ बैक्टीरिया और अब हम आगे बात कर लें जंतु कोशिका और पादप कोशिका के बारे में कुछ बात। तो जंतु कोशिका की अगर हम बात करें और पादप कोशिका की, तो शुरुआत करते हैं पादप कोशिका से। तो पादप कोशिका जो होती है इसमें विकसित और त्रिस्तरीय प्रकार का कोशिका भित्ति या सेल वाल पाई जाती है, जो कि मुख्य रूप से सेल्यूलोज का बना होता है। और इसका कार्य ये है कि ये इसको बाहरी आघात से बचाने का कार्य करता है सेल वाल। जबकि जंतु कोशिका में सेल वाल या कोशिका भित्ति नहीं पाई जाती, बल्कि प्लाज्मा प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, जिसे कि कोशिका जीवद्रव्य या कोशिका झिल्ली कहा जाता है।
और ये जो पादप कोशिका होती हैं इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है। अगर उदा कुछ जान कुछ पौधे हैं जैसे कि फंगी हो गए और जीवाणु, इनमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता, लेकिन अमूमन बाकी जितने भी पादप कोशिका हैं उनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, जबकि जंतु कोशिका में पर्णहरित या क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। इसके अलावा पादप कोशिका या वनस्पति कोशिका में centrosome नहीं होता है, जो कि कोशिका विभाजन का कार्य करता है, जबकि जंतु कोशिका में केंद्रक के पास तारा के आकार का centrosome की रचना पाई जाती है। इसके अलावा जंतु कोशिका में Lysosome नहीं पाई जाती है, सॉरी सॉरी पादप कोशिका में लाइसोसोम्स नहीं पाए जाते हैं, जबकि जंतु कोशिका में लाइसोसोम्स पाए जाते हैं। इसके अलावा पादप कोशिका में रसधानी या वैक्यूल या रिक्तिका पाई जाती है, जो कि बड़े आकार के होते हैं, और जंतु कोशिका में रिक्तिका पाई जाती है और ये बहुत ही छो-, छोटे आकार के होते हैं और इनका लगभग शरीर में उपयोग नहीं के बराबर होता है। तो ये ध्यान दीजिएगा कि जंतु कोशिका में वैक्यूल या रिक्तिका नहीं पाए जाते हैं, पाए जाते हैं लेकिन बहुत ही कम मात्रा में और बहुत छोटे-छोटे आकार के होते हैं, लेकिन रिक्तिका पाई जाते हैं। इसके अलावा अधिकांश पादप कोश-, पादप कोशिकाओं में सेंट्रियोल्स नहीं होते और जंतु कोशिका की बात करें तो लगभग सभी जंतु कोशिकाओं में सेंट्रियोल्स पाए जाते हैं। तो ये था कोशिका के बारे में एक संक्षिप्त जानकारी। नमस्कार, जय हिंद।